Properties of triangle में साइन रूल हमने डिस्कस किया था, साइन रूल के कुछ क्वेश्चंस भी देखे थे और उसके आगे एक इम्पॉर्टेंट रूल है cosine rule. Properties of triangle में साइन रूल और कोसाइन रूल का बहुत ही इंपॉर्टेंस रूल है। अगर प्रॉपर्टीज़ ऑफ ट्राइंगल आपको समझना है, अच्छे से समझना है, तो साइन रूल और कोसाइन रूल को समझना होगा। तो आज हमारा पूरा लेक्चर, पूरा फुल कॉन्सेप्ट जो भी हम लोग देंगे वो कोसाइन रूल पर ही बात करें। कोसाइन रूल क्या होता है और कैसे प्रूव। हमने बोला कि ट्रिग्नोमेट्री में बताया गया है कि कोसाइन रूल या साइन रूल हो या कोई भी फार्मूला हो, जब तक आप उसको प्रूफ नहीं करते हैं, जब तक आप उसकी प्रूविंग नहीं देते हैं, तब तक आप उस फार्मूले के बारे में और आपकी लो प्रैक्टिस कुछ दायरा है वो आपका सिंक हो जाता है, और श्रिंक अगर हो गया तो आप अच्छे क्वेश्चंस नहीं कर पाएंगे। तो पहले हम लोग देखेंगे कोसाइन रूल होता है क्या बेसिकली। तो कॉस ए की बात करें, कॉस बी की बात करें और कॉस सी की बात करें। देखिए रेशियोज के बाद प्रॉपर्टीज ऑफ ट्राइंगल क्यों आया। जैसे साइन थीटा की बात करें, कॉस थीटा की बात करें, तो जो भी ये फॉर्मूले लिए गए, तो हमने जब ट्राइंगल को बेस माना है वो राइट एंगल ट्राइंगल माना है कि साइन थीटा बराबर परपेंडिकुलर अपर हाइपोटेनिस, कॉस थीटा बराबर बेस अपन हाइपोटेनिस, ये जो फॉर्मूले आए तो वहाँ पर बेस है हमारा कि जब पाइथागोरस प्रमेय जो लगती है, थ्योरम लगती है, तो वहाँ पर राइट एंगल ट्राइंगल को कंसीडर करते हैं। अगर ट्राइंगल राइट एंगल नहीं हुआ, ऑब्लिक ट्राइंगल हुआ, तब क्या करेंगे? तो प्रॉपर्टीज ऑफ ट्राइंगल में आपको ये दिखाया गया कि ट्राइंगल कैसा भी हो, स्टैंडर्ड फॉर्म में ना हो, आप वहाँ पर angle angular points cos A, cos B, cos C निकाल सकते हैं, कोई भी ट्राइंगल हो। ये बात ध्यान देने वाली बात है कि कभी भी कोई भी ट्राइंगल आपको मिले, उसके एंगल कुछ भी हो, केवल आपको लेंथ की ज़रूरत पड़ती है कि ए के अपोजिट ए और बी के अपोजिट बी और सी के अपोजिट सी। तो इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी कि अगर राइट एंगल ट्राइंगल बी ना हो, बस आपको लेंथ अगर पता है साइड्स की, तो कॉस ए, कॉस ए में बेसिकली ए की बात कर रहे हैं तो ए स्क्वायर जो होगा साइड वो निगेटिव में जाएगा और जो रिमेनिंग साइड है B square plus C square उनका एडिशन होगा अपॉन इन्हीं का मल्टीप्लिकेशन टू बी सी। इसी सिमिलर पैटर्न पे कॉस बी की बात करें तो निगेटिव में कौन जाएगा, बी वाली साइड, और बाकी ऐड करेंगे तो A square plus C square minus B square upon two A C बात हो जाएगी। और यहाँ पर कॉस सी की बात करेंगे तो कॉस सी में वही सिमिलर पैटर्न कि सी स्क्वायर निगेटिव में जाएगा और ए और बी का स्क्वायर का सम पॉजिटिव में जाएगा और टू ए बी। तो कोसाइन रूल ये सिखाते हैं कि ट्राइंगल स्टैंडर्ड हो या ना हो, आप एंगुलर पॉइंट मतलब वर्टाइसेस ए बी सी या एंगल ए बी सी निकाल सकते हैं कोसाइन रूल की हेल्प से। जो अभी कोसाइन रूल के फार्मूले हम लोग लिखे थे उन फार्मूले में से कोई एक फार्मूला हम लोग प्रूव करके देखेंगे, जिससे हमें ये पता चलेगा कि फार्मूला आया कैसे। तो हम लोग ट्राइंगल जो हमने कंसीडर किया है उस ट्राइंगल में ए डी सी ट्राइंगल में काम करते हैं, इस पे ट्राइंगल में फोकस करते हैं। तो हमने ये देखा कि ये एल्टीट्यूड है, मतलब इस साइड के परपेंडिकुलर, तो ये राइट एंगल ट्राइंगल हो गया पाइथागोरस। मैंने बोला राइट एंगल ट्राइंगल में पाइथागोरस आप लगा सकते हैं। तो हाइपोटेनिस का स्क्वायर रिमेनिंग साइड्स के स्क्वायर का sum, remaining side A D square और डी सी स्क्वायर। ओके, ये रिलेशन हमें पाइथागोरस से मिला, उसको हमने यूज किया। अब देखिए डी सी, एक तो हमने ए सी यहाँ पे लिख ही लिया था, एक एक साइड ले ली। अब डी सी को ऐसा कुछ करें कि ये साइड के टर्म में आ जाए, तो डी सी बराबर D C is equal to, हम लोग क्या कर सकते हैं, पूरी साइड बी सी है उसमें से बी डी को सब्ट्रैक्ट कर दे। इसको हम लोग यहाँ रिप्लेस करने वाले हैं, तो ए सी स्क्वायर बराबर ए डी स्क्वायर और प्लस डी सी की जगह B C minus B D replace कर दिया। अब हम लोग होल स्क्वायर कर देंगे, तो ए सी स्क्वायर बराबर ए डी स्क्वायर, अब यहाँ पे होल स्क्वायर करेंगे तो बी सी का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर और minus two times B C और बी डी। अब हम लोग यहाँ पर जिन साइड्स की लेंथ हमें पता है वो हम लोग रखने वाले हैं। ए सी देखो, यहाँ पर ए सी को हम लोग देखते हैं तो ये बी है, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पे बी सी की बात करें तो ये हमारी ए है, और अगर ए बी की बात करें तो सी है। अब जो जो साइड में पता है तो ए सी स्क्वायर यहाँ पर हमारा बी स्क्वायर हो जाएगा, ए डी स्क्वायर को अभी हमने निकाला नहीं है, बी सी स्क्वायर हमारा ए स्क्वायर हो जाएगा, और बी डी भी अभी हमने नहीं निकाला तो बी डी स्क्वायर ऐसे रहने देंगे, माइनस टू बी सी मतलब two A into B D, ठीक है। अब हम देख रहे हैं कि ए डी स्क्वायर और बी डी स्क्वायर है या बी डी, ठीक है, ये हमें कैसे रिप्लेस करने हैं, हमारा टारगेट है। तो इनको रिप्लेस करने के लिए हम इस वाले ट्राइंगल में ए बी डी ट्राइंगल में फोकस करते हैं, ट्राइंगल ए बी डी में, ठीक है। तो इसमें पाइथागोरस में लगाएं तो ए बी का स्क्वायर जो होगा वो बी डी का square plus A D का स्क्वायर आया। तो ए डी के स्क्वायर की जगह हम लोग ए बी का स्क्वायर माइनस बी डी का स्क्वायर रखने वाले हैं, ठीक है, जहां पर भी ए डी हो। तो बी स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर ए डी का स्क्वायर की जगह हमने निकाला A B square minus B D square plus A square plus B D square और minus two A B D. देखिए अब बी डी से बी डी कट कट गया, अब B square A B square क्या आ गया हमारा, सी स्क्वायर ए स्क्वायर और minus two A B D. तो देखो हमारा जो भी चीज जहां पर भी साइड्स या और भी एल्टीट्यूड या कुछ भी ले रहे थे वो हट गए, सब हमारे साइड्स के टर्म में आके केवल बी डी बचा है। बस ये बी डी को ही टारगेट करना है। बी डी कैसे निकालेंगे, ट्राइंगल, वही ट्राइंगल ए बी डी हमने जो कंसीडर किया था वहां पे देखें और कॉस भी लें। तो जैसे ही यहाँ के कॉस भी लेंगे तो बेस बी डी है और हाइपोटेनिस ए बी है, तो बी डी बराबर यहाँ मिल जाएगा हमें ए बी कॉस बी और ए बी है हमारा सी, सी कॉस बी यहाँ पे रिप्लेस करने वाले हैं, तो पूरा हमारा रिप्लेस हो जाएगा बी स्क्वायर बराबर C square A square minus two A और सी कॉस बी। हमें कॉस कॉस बी निकालनी है तो two A C cos B बराबर इसको इधर ले जाएं तो देखो C square plus A square minus B square, ये टू ए सी यहाँ पे रख दिया तो हमारा कोसाइन का कॉस बी एंगल का कोसाइन आ गया। तो सिमिलर पैटर्न पर जैसे यहाँ पे बी आया तो C square plus A square minus B square है, हाँ ये वाला सी यहाँ पे रख दिया, ठीक है, सी यहाँ रख दें। तो देखो हमने प्रूफ किया, थोड़ा सा देखा जाए प्रूविंग में हमें लगता है कि हम थोड़ा सा डीप में जा रहे हैं, टाइम लग रहा है, बट रियल में मामले में स्टूडेंट्स को ये लगता है जब भी प्रूफ कराते हैं, अभी यहाँ पे शॉर्टकट बता रहे होते तो आपको लगता है कि कुछ बता रहे हैं, आप बहुत एक्साइटमेंट में उसको उस चीज़ को लेते, बट जो शॉर्टकट अगर किसी के पास है और कोई भी अगर टीचिंग फील्ड में है, अगर वो चार पाँच साल से होगा तो वो शॉर्टकट वो जानता होगा। अगर यहाँ पे शॉर्टकट वो रखे नहीं जा रहे हैं जो ऑलरेडी दिए जा सकते हैं, वो इसलिए कि मुझे पता है कि अभी आप शॉर्टकट अपना लेंगे शुरुआत में तो वहाँ से ही गड़बड़ हो जाएगा। तो जो लोग बेसिक फाउंडेशन पे ध्यान दे रहे हैं तो उनसे एक एक हमारी एक एडवाइस मान लें टीचर के रूप में कि आप प्रूफ ज़रूर करें, बाद में वो शॉर्टकट पे भी बात करेंगे। आज आप इसको प्रूफ करके देखें, कोसाइन रूल को अप्लाई करें और क्वेश्चंस को आप वहाँ पे करिए, जो दिक्कतें आई आप उनको वहाँ पे हमारे तक भेजिए किसी भी तरीके से, हम लोग उसको कंसीडर करेंगे। आज हम लोग कोसाइन रूल को ही प्रूविंग तक ही यहाँ पे इस वीडियो को विराम देते हैं, आगे इसके एप्लीकेशंस देखेंगे, ठीक है।